अगला है अब अगला है आपका इट सुट भी फॉलो हुक्स लाउ इट सुट भी फॉलो हुक्स लाउ तो पहले तो हम यह जानते हैं कि हुक्स लाउ क्या होता है हम एक एक चीज को डीटेल में समझेंगे आपर तो सबसे पहले हम यह समझेंगे कि हुक्स लाउ क्या होता है उ किसी पे किसी भी बॉडीक के लगने वाले इस्ट्रेश। तो यहां पर फिर आपको एक दो नए टर्मा पता चले। एक है इस्ट्रेस एंड दूसरा है इस्ट्रेन तो आपके लिए दो और नए टर्म हो गए इस्ट्रेस और इस्ट्रेन तो यह क्या होता है तो सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि इस्ट्रेस क्या होता है तो जब भी आप किसी अबजेक्ट पे लोड लगाते हो तो वो अबजेक्ट आपका डिफार्म होना चाहता है अपना सेप चेंज होना चाहता है मतलब आपने किसी अबजेक्ट को दबाया जैसे कि आप इधर कॉलम को ही देख सकते हैं कॉलम को मैं उपर से लोड लगा रहा हूँ तो बोडी डिफार्म होने की कोसिस करेगी यह हो सकती इसे रेजिस्ट भी कर ले पर बोडी डिफार्म होने की कोसिस करेगी बोडी पे डि करता है एक और बा में रिपीट कर रहो हो जब भी आप किसी बॉडी पे लोड लगाते हो बॉडी में डिफॉर्मेशन पैदा होने लगता है पर उस डिफॉर्मेशन को रोकने के लिए बॉडी का सेल्फ इंटरनल रजिस्टेंट और उसका ऑपोजिट डारेक्शन उस पर्ट होता है चेंजिन लेंथ अगर मैं चेंजिन लेंथ को डेल से सो करूँ अपाउन ओरिजिनल लेंथ मतलब पहले मेरा लेंथ कितना था वो मेरे नीचे में है और चेंजिन लेंथ मतलब दो लेंथ का डिफरेंस है मतलब दो लेंथ का डिफरेंस है मतलब फाइनल मतलब बिफो मतलब पहले कितना था और अभी कितने है उसका डिफेर्इन से डेल य और L है हमारा लेंद्थ ठीक है तो emphasizing stress और तो आपको जो यहां लाश्ट में मिलेगा यह वाला जो पॉइंट है यह हैं आपका elastic limit यह है आपका elastic limit ठीक चब तो आप जैसे की figure में देख सकते हैं कि जैसे जैसे आपका stress भी बढ़ता जा रहा है वसी वसी आप lotta बढ़ता जा रहा है तो यह फालौ कहां तक करेगा A ouler का फालौ करेगा Alto क मतलब है कि आपका। छो बॉडी को सिलाए grateful है एसना फालौ करता वह मतलब है कि आपका जो बॉडी है अंडर elastic limit तक के ही work करेगा और आपका formula भी साथ आपका elastic limit तक के ही देगा उसके बाद नहीं देगा ठीए तो यह था आपका third assumption अगला assumption है length is very large length is very large अब इसका कहने का यह मतलब है length is very large कहने का यह मतलब है अगर आपका लेंथ जादा बढ़ा नहीं है, अगर कुछ ऐसा स्क्वेर से, प्या कोई ऐसा,